नमस्कार दोस्तों, infyTQ के वीडियो सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपना 11th question, जिसका सॉल्यूशन हम Java as well as Python दोनों लैंग्वेजेस में करने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम इनसे अलग भी किसी और चीज़ की वीडियो सीरीज निकालें, चाहे फिर वो infyTQ का हैक विद इन्फी हो, TCS NQT हो, कोडवीटा हो या कुछ भी, तो आप हमें बता सकते हैं। अपार्ट ऑफ दैट, अगर आप जो सब्जेक्ट्स हैं आपके उससे रिगार्डिंग या कुछ प्रीवियस ईयर पेपर चाहते हो तो आप उसके रिगार्डिंग भी हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मेरा नाम है आंचल और आप देख रहे हैं the Insight Coders. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात आती है अपने 11th question की, इस की स्टेटमेंट क्या है। यहाँ पर हमारे पास एक एरे गिवन होगा जो पॉजिटिव नंबर्स को कंटेन करता है दैट आर कॉमा सेपरेटेड। हमें फाइंड करना है largest subset from this array that contains element which are Fibonacci numbers. मतलब ऐसा सबसेट निकालना है जो लार्जेस्ट भी है और Fibonacci Numbers को कंटेन करता है। अगर तो ऐसे कोई एलिमेंट्स मिलते हैं आपको जिनकी लेंथ ग्रेटर देन 2 है तो तो आपको उसकी लेंथ प्रिंट करानी है, अदरवाइज आपको माइनस वन प्रिंट कराना है। सबसे पहले हमारे पास जैसे आप ये देख सकते हैं कि इनपुट है, तो पहले हम इसके Fibonacci की लिस्ट निकालने वाले हैं। कहाँ तक निकालेंगे? जो मैक्सिमम नंबर है वहां तक, दैट मीन्स 11 तक, मतलब 0 1, then 0 plus 1 equals to 1, then 1 plus 1 equals to 2, then 2 plus 1 equals to 3, 2 plus 3 equals to 5 and so on. आप क्या करोगे, इसकी Fibonacci की लिस्ट निकालोगे। अब देखोगे कितने एलिमेंट्स हैं जो Fibonacci की लिस्ट में एग्जिस्ट करते हैं, they are the member of Fibonacci की लिस्ट। दैट मीन्स हम उससे कंपेयर करके फाइंड कर सकते हैं और उसकी लेंथ को प्रिंट करा देंगे। कब कराएंगे? अगर वो 2 से ज्यादा है, else we have to print minus one. Similarly इस केस में हमारे पास आंसर आ जाएगा 4। आपको सिर्फ 5 और 4 प्रिंट कराना है, जिसमें आपको बताना चाह रही थी कि क्या लिस्ट उस केस में बनने वाली है। तो सबसे पहले आप में से कुछ स्टूडेंट्स को अगर नहीं पता कि Fibonacci की लिस्ट कैसे जनरेट करते हैं और क्या होती है, तो पहले वही देखते हैं। तो हमारे पास num 1 है जिसकी वैल्यू होगी 0, num 2 इसकी वैल्यू 1, मतलब पहले दो वैल्यूज होती हैं जिनकी वैल्यू हमने फिक्स कर दी है, दैट इज 0 एंड 1। नेक्स्ट काम क्या है हमारा, इन दोनों को ऐड कराना है, दैट मीन 0 plus 1 equals to 1, where 1 this one is the sum. तो हमारे पास सम आ गया। तो अब हमें क्या काम करना होता है, num 1 plus num 2 equals to sum, ये तो आप यहाँ पर देख ही चुके हैं कि हम इस तरह से कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है कि जो num 1 है उसमें हम num 2 की वैल्यू असाइन करते हैं और num 2 में हम सम की वैल्यू असाइन करते हैं। ये काम हम रिपीटेडली लूप में करते रहते हैं।
मतलब हमने क्या करा, सबसे पहले जो num one equals to num two equals to sum था, इन दोनों को ऐड करा के जो हमारे पास सम आया था वो हमने सिंपली यहाँ पर लिख लिया। मैंने क्या बताया था, सबसे पहली वैल्यूज num one और num two की कितनी है, 0 एंड 1। सिंपली हमने 0 plus one equals to one, that means हमारे पास सम आ चुका है। नेक्स्ट काम क्या करा था, num one में num two की वैल्यू डालनी है, num two में सम की वैल्यू डालनी है, that means 1 plus 1 equals to 2। ये काम हमें क्या करना है, रिपीटेशन में करना है। तो फिर से 1 प्लस 2 इक्वल्स टू 3, फिर से हम क्या करेंगे, num two में डाल की वैल्यू डाल देंगे num one में, सम की वैल्यू डाल देंगे num two में, अगेन 2 प्लस 3 इक्वल्स टू 5। फिर से यही काम हम रेपिटेशन में करते रहेंगे और आप देख सकते हैं कि अब हमारे पास यहाँ पर एक फिबोनाची लिस्ट जनरेट हो चुकी है जिसमें वैल्यूज क्या है। सबसे पहले ये दो भी उसके पार्ट थे बिकॉज ये हमने स्टार्टिंग में ही इनिशियलाइज करा दिए थे। That means 0 1 1 2 3 5 8 and 11। कब तक फाइंड करा, जब तक हमारे पास मैक्सिमम नंबर नहीं आ जाता। से मैक्सिमम यहाँ पर 50 होता तो हम तब तक काउंट करते हैं कि तब तक हमारे पास कितने Fibonacci Numbers आए हैं। अब फिलहाल क्वेश्चन में हमारे पास एक गिवन था कि हमारे पास ये इनपुट है दैट आर कॉमा सेपरेटेड। हमने क्या करा, उसको एक लिस्ट में ले लिया, मतलब एक इनपुट एरे लिया मैंने, जिसमें मैंने क्या करा, स्प्लिट कराया on the behalf of comma, because यहाँ पर हमारे पास कोमा सेपरेटेड था। उसको मैप करा के मतलब उसको इंटीजर में टाइप कास्ट करा लिया, अदरवाइज वो बाय डिफॉल्ट हमारे पास स्ट्रिंग आता, और उसको ये सारा काम करके हमने एक इनपुट एरे में डाल दिया, जो इनपुट एरे की वैल्यू हमारे पास कुछ इस तरह से होने वाली है। नेक्स्ट क्या करा, इसको सॉर्ट करा। सॉर्ट करने पे हमारे पास ये आंसर आ चुका है। अब हमें क्या करना था, फिबोनाची की लिस्ट चलानी थी। कब तक चलानी थी, जब तक इसका हमारे पास मैक्सिमम नंबर नहीं आ जाता। तो सिंपल सा लॉजिक है, या तो आप मैक्स फंक्शन के थ्रू फाइंड करो, अदरवाइज अगर आप इसका माइनस वन इंडेक्स को भी सिंपली यूज करोगे तब भी आपके पास 11 वैल्यू, दैट मीन्स इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ ही जाएगी, बिकॉज हम इसको सॉर्ट कर चुके हैं। ऑलराइट, नेक्स्ट मतलब मेरे पास मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ चुकी है, 11। अब हमें क्या करना था, 11 तक फिबोनाची की लिस्ट जनरेट करनी थी। फिबोनाची की लिस्ट के लिए हमें पता था कि num वन और num टू की डिफॉल्ट वैल्यूज होती है 0 एंड 1। एक फिबोनाची की लिस्ट, एक एम्प्टी लिस्ट ली है जिसमें num वन और num टू तो स्टार्टिंग में ही अपेंड कर दिया। मैंने क्या बताया था, जो 0 और 1 पहले लिखे हुए थे मैंने उनको भी सर्कल करा था that they are also the part of this Fibonacci list. तो वो हम अलग से ही डाल देते हैं, जैसे एक्चुअल में हम सी लैंग्वेज में जब भी आपने ये लॉजिक्स करे होंगे तो सिंपली प्रिंट करा देते थे। फिर हमने एक लूप चलाना है, उस लूप में हमने इस फिबोनाची की लिस्ट में एलिमेंट्स डाले। कब तक चलाया, जब तक मेरा नम टू मैक्स नम जो हमारे पास 11 था उसकी वैल्यू तक ना आ जाए। ये तीन लॉजिक थे जो हम पढ़ चुके हैं कि ये तीन स्टेप हमें करने ही होते हैं और हर चीज को हम हर बार नम टू को पेंट कराते रहेंगे। तो फाइनली फिबोनाची की लिस्ट मेरे पास कुछ इस तरह से बन जाएगी, दैट इज 0 1 जो हम पहले अपेंड कर चुके थे, फिर उसके बाद 1 2 3 5 8 11।
नेक्स्ट काम क्या है, हमें कंपेयर करना है कि जो हमारे पास ये वाली लिस्ट थी इसमें से कितने एलिमेंट्स है जो Fibonacci Numbers है, दैट मीन्स इतने में से कौन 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 से एलिमेंट्स है जो एग्जिस्ट करते हैं Fibonacci लिस्ट में। तो मैंने एक और एरे लिया, एक लिस्ट ली है जिसका नाम मैंने क्या ले रखा है, Fibonacci सीक्वेंस। इसमें मैं वो एलिमेंट्स को अपेंड करूंगी। सबसे पहले मैंने एक लूप चलाया फॉर आई इन रेंज, कब तक, जब तक हमारी लेंथ है इस इनपुट एरे की, और इसकी लेंथ तक के लिए हमने एक लूप चलाया। उसके अंदर मैंने कंपेयर करा क्या मेरा इनपुट एरे का आयथ इंडेक्स Fibonacci लिस्ट का एक मेंबर है या नहीं। सिंपली हमने इसके लिए एक इन ऑपरेटर को यूज कर लिया। अगर तो है तो आपको क्या करना है, Fibonacci सीक्वेंस में सिंपली अपेंड कर देना है वो एलिमेंट। मतलब सबसे पहले मेरे पास एलिमेंट क्या था, टू। मैंने चेक करा क्या टू मेरे पास है, yes two was there a part of Fibonacci list, इसलिए हमने उसको सिंपली यहाँ पर अपेंड कर दिया। नेक्स्ट हमारे पास आया था थ्री, क्या थ्री पार्ट है? हाँ जी, थ्री भी हमारे पास पार्ट था, इसलिए हमने थ्री को भी अपेंड करा दिया। नेक्स्ट आया फाइव, क्या फाइव पार्ट है? Again five is also a part of this list, तो हमने फाइव को भी अपेंड करा दिया। फिर आया हमारे पास एट, एट भी हमारे पास इसका पार्ट था तो हमने एट को भी अपेंड करा दिया। अब हमारे पास आते हैं नाइन एंड टेन। यहाँ पर तो मेरे पास नाइन और टेन है, बट मेरे पास यहाँ पर तो कहीं पर भी नाइन और टेन की वैल्यू नहीं है। दैट मीन्स अब मैं डायरेक्टली स्किप करूंगी इलेवन पर, बिकॉज ये इन ऑपरेटर ने इस इफ की वैल्यू फॉल्स रिटर्न करी थी। अब eleven, yes eleven is a part of this list, तो इस वजह से हमारे पास इलेवन भी इस लिस्ट का पार्ट आ चुका है। So mainly this was all about this logic. उसके बाद हमारा क्या काम था, हमारे पास एक Fibonacci की लिस्ट आ गई जिसमें वैल्यू हमारे पास आ चुकी है two three five eight eleven. Finally हमें प्रिंट कराना है, अगर तो इसकी लेंथ ग्रेटर देन टू है तो उसकी सिंपली जो लेंथ आई है वो प्रिंट करा देंगे, जैसे इस केस में आंसर कितना आएगा फाइव। अदरवाइज हमें क्या कराना है, जितना हमारे पास अगर इसकी लेंथ लेस देन टू है तो जो हमारे पास वैल्यू है माइनस वन सिंपली उसको प्रिंट करा देना है। तो आइए अब इसका देखते हैं कि जावा कोड क्या होने वाला है। तो सबसे पहले तो हमारे पास एक क्लास है जो हमने ले लिया है लॉन्गेस्ट Fibonacci के नाम से। करा क्या हमने, सबसे पहले एस, सबसे पहले हमने इनपुट्स लिए अपना कि कितने हमारे पास नंबर्स हैं और उसके बाद कि क्या क्या उनकी वैल्यूज हैं which are comma separated. Okay, तो नेक्स्ट हमारे पास क्या काम होता था कि Fibonacci की लिस्ट को जनरेट करना है। तो हमने सिंपली Fibonacci की लिस्ट को जनरेट करा, जो हमने देखा था यहाँ पर भी वही लॉजिक होने वाला है जो हमने पहले करा था। फिर हमने मैक्सिमम फाइंड करा मैक्स लेंथ में से और लेंथ प्लस प्लस लेंथ मतलब प्री इंक्रीमेंट लेंथ का। और आप देख सकते हैं कि मैक्स लेंथ की हमने वैल्यू इनिशियलाइज करा दी थी ज़ीरो, और हो क्या रहा है कि हर बार मैक्स वो फिबोनाची की लिस्ट चलेगी तो वो इम्पोर्ट मतलब वो अपडेट होती रहेगी। और यहाँ पर हमने सिंपली रिटर्न करा है, अगर तो मैक्स लेंथ ग्रेटर देन टू है, सिंपली अ टर्नरी ऑपरेटर, अगर तो मैक्स लेंथ ग्रेटर देन टू है तो मैक्स लेंथ को प्रिंट करा देंगे, एल्स हम जीरो या फिर इस केस में हमें एक्चुअल में माइनस वन प्रिंट कराना था तो वो चीज़ प्रिंट करा देंगे। तो हमारे पास बस ये सिंपल इसका लॉजिक चलने वाला है जो हमने पहले भी करा। यहाँ पर हमने इनपुट्स ली हैं, इनपुट पहले एक नंबर लिया है, फिर उसके बाद हमने आगे स्टार्ट करा है। एक्चुअल में ये मेन पहले आना चाहिए था, but it's all right. I guess अब आपको इसको देख के समझ आ गया होगा, बिकॉज लॉजिक तो वही चल रहा है जो हम पहले कर रहे थे, कुछ खास डिफरेंस यहाँ पर हमारे पास नहीं है। So this was all about this program. I hope आपको समझ आया होगा, बट स्टिल अगर आपको कुछ भी डाउट है या हमारे लिए सजेशन इससे भी अच्छा कोड आपके पास है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And please subscribe my channel and press the bell icons for latest updates. शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू.